आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है साप्ताहिक कार्यक्रम आज कल। इस बार का विषय है मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस। आलेख रत्नाकर त्रिपाठी, वाचन स्वर नवनीत चौबे। देश का हृदय कहे जाने वाले मध्य प्रदेश की स्थापना के सड़सठ साल पूरे हो गए हैं। एक नवंबर 1956 को अपनी स्थापना के बाद से अब तक इस राज्य ने विकास और परिवर्तन के अनंत सुखद अध्याय रचे हैं। इसमें खास बात यह रही कि मध्य प्रदेश ने अपने शैशव काल की लगभग सभी संभावनाओं को आने वाले वर्षों में सफल तरीके से इस्तेमाल किया। कुछ उदाहरणों से इसे समझा जा सकता है। देश के 30 प्रतिशत वन क्षेत्र की संपदा के समुचित दोहन से आज यह राज्य मोगली की भूमि के रूप में प्रसिद्ध है। वन भी इतने मनमोहक कि महान कवि भवानी प्रसाद मिश्र भी खुद को उनकी प्रशंसा में यह कहने से रोक नहीं सके कि सतपुड़ा के घने जंगल, हीरे और तांबे के सबसे बड़े भंडार की प्राकृतिक देन का भी इस प्रदेश ने आर्थिक प्रगति के लिए समुचित प्रयोग किया है। साथ ही अनेक वन्य क्षेत्रों में पर्यटन उद्योग के विकास से हम देश सहित विदेश में भी सैलानियों के आकर्षण का बड़ा केंद्र बन चुके हैं। मांडू सहित धार, भीमबेटका, पचमढ़ी, खजुराहो में इतिहास से जीवंत साक्षात्कार होता है। वहीं ओरछा, महेश्वर, मंडलेश्वर और ओंकारेश्वर के बाद अब श्री महाकाल लोक के माध्यम से मध्य प्रदेश ने धार्मिक पर्यटन के क्षेत्र में भी विशिष्ट पहचान प्राप्त की है। यदि तानसेन की नगरी ग्वालियर सांस्कृतिक गौरव का आरंभ से प्रतीक रही तो बाद में भारत भवन ने भी संस्कृति के संवर्धन में अद्भुत योगदान दिया है। मध्य प्रदेश सही अर्थ में क्रमिक किंतु सतत विकास का उदाहरण है। युगों से शांति और प्रेम का प्रतीक सांची आज देश की पहली सोलर सिटी बन गया है। आल्हा उदल के पराक्रम का प्रतीक बुंदेलखंड अब अपने यहाँ बनने वाले खेती किसानी के सामान को विदेश में निर्यात कर प्रगति का प्रतीक भी बन चुका है। प्रदेश की जीवन रेखा नर्मदा सहित अन्य नदियों के पौराणिक महत्व से भला कौन परिचित नहीं है। अब हुआ यह भी कि इन नदियों के जल का समुचित प्रयोग कर जल विद्युत परियोजनाओं के क्षेत्र में राज्य आत्मनिर्भर बना। साथ ही आज राज्य की सिंचाई क्षमता भी सैतालीस लाख हेक्टेयर हो चुकी है। इसके साथ ही सोन, सिंध, चंबल, बेतवा, केन, धसान, तवा, ताप्ती, शिप्रा, काली सिंध आदि नदियों ने जल सहित अन्य प्राकृतिक संपदाओं के माध्यम से इस राज्य की प्रगति में खास योगदान दिया है। रीवा के सफ़ेद शेर वाली अद्भुत देन के साथ ही चंबल में डॉल्फिन मछलियों की प्रभावी संख्या पूरे देश के लिए प्राणी संरक्षण की दिशा में गौरव का विषय है। यदि इस भूखंड का अतीत स्त्री शक्ति की पर्याय रानी कमलापति जैसी विभूतियों से गौरवान्वित है तो आज इसी राज्य की बेटी मेघा परमार ने माउंट एवरेस्ट पर विजय पाने के साथ ही स्कूबा डाइविंग में विश्व कीर्तिमान रचकर प्रदेश का मान बढ़ाया है।
भोपाल के भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स वाले कारखाने से लेकर पीथमपुर, मंडीदीप जैसे औद्योगिक क्षेत्रों ने मध्य प्रदेश को उद्योग जगत के विकास की एक अलग पहचान प्रदान की है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश अपने मेहमानों को छह लोक संस्कृतियों के समावेश से सम्मोहित कर लेता है। निमाड़, मालवा, बुंदेलखंड, बघेलखंड, महाकौशल, ग्वालियर चंबल और रीवा के रूप में प्रत्येक सांस्कृतिक क्षेत्र या भूभाग का एक अलग जीवंत लोकजीवन, साहित्य, संस्कृति, इतिहास, कला, बोली और परिवेश है। इनमें से हर स्थान की अलग अलग ऐसी विशेषताएँ हैं जो कहीं और देखने नहीं मिलती हैं। मध्य प्रदेश अपनी सर्वसमावेशी प्रवृत्ति के लिए भी अलग पहचान रखता है। देश का शायद ही कोई ऐसा राज्य हो जहाँ के रहवासी इस प्रदेश में निवास न करते हों। वे सार्वजनिक जीवन में अलग अलग रूप में प्रदेश में मिलते हैं। इस तरह से एक लघु भारत की परिकल्पना भी इस प्रदेश में साकार हो रही है। इस तरह मध्य प्रदेश ने अपनी स्थापना से लेकर वर्तमान तक प्रगति एवं गति के अनेक उल्लेखनीय उदाहरण स्थापित किए हैं। यह क्रम यूँ ही निरंतर रहेगा, इसका सभी को पूरा विश्वास है। सभी को मध्य प्रदेश के स्थापना दिवस की अनंत शुभकामनाएँ।